कि अब सब तो उमीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स अभी मैंने सुबह का बेकफास्ट रेडी कर लिया है आज हम प्रेकफास्ट में सिर्फ दलिया खाएंगे संडे है और थोड़स दली खा लेंगे दो पहर को कर लेंगे हैवी लंच और तो यह दलिय सब्सक्राइब कर लिया है सुबह के बेकफास्ट के लिए और यह साइड दूसरे सब्सक्राइब कर लिया है और यह मेरा सारा किचन साफसफाई हो चुका है अभी सुबह का में नाश्ता नहीं किया है सबसे बहुत साफसफाई के आज सारे घर की और बाकी के सारे काम हो तो अभी आजाते हैं अपना पारम करतब्य पूरा करने के लिए जो कि हर एक लेडिस का परमधरम है साफ सफाई तो अभी कर लेते हैं साफ सफाई आज संडे है तो थोड़ा से इंज्वाई करना तो बनता ही है तो मैंने सबसे पहले सफाई से ही शुरू करती हूं और अपने हो सफाई किछन में अच्छी जल शापसफाई की ए और मेरे बेटे भी वह रहे थे ये क्यों टाले बैई हलमेट हैमेट क्यों टाल को आज ने पाया तो भाजी जो विडाल दाल लेगा और लगा लाँ अपना अपने फुलता देर से घा को लगाया वा तेने ऐका किस लिए लगाया है बढ्विंटर बद्विंटर भेल लेको हव्हल्मिट लगाते है गुह जैसे बड़ नहीं को लगाते है मुझे पर हम लगाते है तो बड़ बॉल में तो बॉल बसती है इसमें क्या बजना तुमारे सिर पे है ज़रूरी है है अगर आशे निए आशे कर देगे ना आख अगर फ्रेंड्स कमेंट करके प्लीज बताना कि इसके बच्चे है ऐसे मेरे तो बच्चों के हर एक बात पर और्गुमेंट होता है कुछ भी मतलब कर सकते हैं अगर इनसे थोड़ा सा ध्याना दिया जाए ना तो घर कवी-कवी तरह से लगता है कि घर भी शिफ्ट हो सकता है कहीं हो रहे हैं तो यह काम जोरो शोरों पे चला हुआ है सुबा से तूरे काम में लगे हुए हैं बख्यां भी टूट गई हैं हाल तखसता है फिर भी लोग वीडियो नहीं देखते हैं कि इतनी मेहनत करते हैं तब भी कोई देखता नहीं मियाल खाड़ा नेलमेटा वियू गर्म गर्म चपातियां बनती हुई कोई तकड़ा है महारे पास कि से वाइज पतला है पर वैसे तकड़ा है पूरी फूग चड़ाकर रखते हैं पूरी फूग चड़ाकर रखते हैं पूग उतर ने नी देते हैं पूग चड़ाने का पूरा टेक्ट आए मार बाद यह देखिए वो ही रात वाड़े चणे गर्म होते हुए अप नोगों को ने नेटीषे बडाये बिटाए है हमें वोई रात्वाड़े खड़ाया जाते हैं तो वो कहां नोगी कभी गट्टे की कभी बट्टे की आप आप यह थाथी रहां भी राता है इसन कौन चाहां जाता है क्या उंदी क्या है इनकी ठीक निया आलत है ने कभू सेथ सिंगर कॉण स अच्छा लगता कभू तेरको तेरको सिद्धू सिद्धू आथता त्रेको सिद्धू का गाना कोई बता सुना गाना सिद्धू का कर खोना कोई थे अद्धू सिद्धू मुष्यमा कर गाना सुना तो फिर बोलता मैं सिद्धू का भानू है सिद्धू आरनेथ अई दोस्ते तेरा ओ यह फोह इधिरर्फेट इभी का का कार्नेथ का का पॉद पाटापका कर दाद दो सिद्धु थेक कापका सिद्धु को भी कड़ाने आप पर अंब सिद्धु को सिद्धु के से महारता पतापका त्युक्त ऐसे निद्धु कर देखाने मेरा ने पताकर तो अबने सारा कम सात्म करने के बाद में साथ से भाई हो गया है सारा लॉंज्च वेकफास हुछ तो अभी में यागे हैं फोड़े से कपड़े रहे थे ब्राइडे को युद होए थे वह फूड़े सेते मैं ने के चलो इसको भी नीकाल देती हूं तो साथ की साथ भी दूप बहुत अच्छी थी सूख जाएंगे उस दिन तो बहुत ज़्यादा बूरी हालत हुई थी रात को मैंने रात को कपड़े बाहरी रहने दिये रात को इतना तुफान आया इतना तुफान आया कि मैं और मम्मी भागे फटा-फट से कपड़े लेने क के लिए और आदा पोना घंटा तो ना मेरी ऐसे मेरे को इतनी ठंड लगी ना कि मेरे से कपड़े पूरे सारे कपड़े गिले बिल्कुल पूरे पूरे गिले हो गया हम लोग अड़ जब जाद आ रहा तो आप्छी हम गभी भी रात निंड़ा निः जोड़ाउंगी तो अब ही मैंने तो आज मैंने की लंच में कड़ी चाबर बनाऊंगी को समय हम इन रात एक्पड़े लो एक्स्रा मुपसित वो हो गए थे तो मैंने का चलो भी लंच में एक्वा जो सब और इस बाद पर हजबन ने तान न मारी दिया तो किस किस के अधदा से करते हैं न बताना मेर को जरूर कर दो кабड कृप्रे जो क्ष़र ने के वाज मैं फरी होई तो मैंस रहा है था तो अब अधायों Tutaj ने सोच अधू सब बना लेती हो चापती यहि hours सब्सक्राइब मंचाराई है गरानि में दीनीद सब्सक्राइब हो जाए गरानि आलमिक जनताब में न बात्रिंद और इसको चुछाए होगी बड़ एक बना एक बना के जरूर देखना में बंडी को हलका सा फ्राइ करें के बाद तो फ्रेंच मैंने अभी जाल दी है तमाटर प्यास को रफ्ली चौप किया है बूत मोता मोता काता है मैंने अभी इसको जस्त लाइट ब्राउन होने तक इसके बाद आप लोग सोचे होंगे ना कि बिंडी में टमाटर कोहन डालता है तो आप एक वर ऐसे स्राइ करके जरूर देखना मैं आपको बजबाब बाद में रेसिपी बनी की आएगी तब आपको बताऊंगी क्योंकि अभी इसको मैं थोड़ा सा भूनने के बाद इसको करूंगी ग्राइंड और ग्राइंड करने के बाद इसमें डालूंगी दहीं दहीं मैं आपको बनाके पूरी रेसिपी बताऊंगी प्लीज एक वरस को जुरू ट्राइ करके देखना बहुत ही तेस्टी बनती है मैं अभी कभी बिंडी की सब्जी में टमाटर यूज नहीं करती हूं जब मैं दही वाली सबजी बनाती हो न अभी हिंदि की दही वाली सबजी तो मैं इसमें टमाटर जरूर डालती हूँ बहुत अच्छा टक्सर आता है हम टमाटरों बून देंगे कि इसका टेस्ट ना कर बराबर आएगा बट इसका जो सब्जी का जो टेक्स रहना वो इस तमार्टर से चेंज हो जाएगा ठीक है तो अभी मैं इसको ग्राइंड करने के बाद आपसे में इसको तो यह हमारी होगी है ग्रेवी रेडी अभी इसको हम बिल्कुल लोग आज पे थोड़ी देर भूनेंगे अच्छी तर थोड़ी देर में रेडी हो जाएगी जब लास्ट स्टेज पर आएगी तो मैं आपको बताऊंगे ठीक है अब तक के लिए वीडियो में बने रहें तो फ्रेंड्स अभी हो गया इसका मसाला बिल्कुल रेडी हो गया देखिए ओयल उपर आगया है अभी मैं इसमें डालू अभी यह मैं ड़ी है जब डालोगे तो गैस को बंकर देना है अभी इसको थोड़ा रहो से शिख बलागी जाना है ताकि देहीं डाने से ना पट सकता है इस अब इसको मैंने गैस को बंकर दिया है अभी इंच्छी से मिलाओंगी पहले कि अच्छी तरह से अभी मैं कर दूंगी ग्यास ओन लोग आंच पर पकाना है पर फिर भी और इसको अच्छी तरह से खिलाब के लेना जब तक यह अच्छी तरह से पतना जाए देहिं को भी पकाना वह जुरूरी है निस उसका तेस्ट में आएगा अच्छे से अभी इसको ब अब इसको बढ़ेंगा आपको दिखाऊंगी तो यह अभी ग्रेवी हमोगी हमारी डेडि यह देखे तेल उपर आगया है सेपरेट हो गया है बहुत अच्छी ग्रेवी बन गई है दुसरी ज़र बिंडी वी रेडी हो गई है अभी मैं यह ग्रेवी उस बिंडी में डाल द सब्सक्राइब